रबी सीजन की प्याज उपज कम रहने की आशंकाओं के चलते बाजार में सप्लाई घटने की चिंता जताई जा रही है। प्याज निर्यातकों और इंडस्ट्री लीडर्स ने कहा है कि रबी फसल में 30 फीसद गिरावट होने की आशंका जताते हुए प्याज की कमी को लेकर चेतावनी दी है। कहा गया है कि मौसम में बदलाव फसल के अधिक उत्पादन के लिए रुकावट बना है। बीते साल भी अनियमित मौसम के चलते गन्ना, दाल आदि फसलों की उपज में गिरावट आई थी। वहीं महाराष्ट्र के पुणे के प्याज इंडस्ट्री लीडर्स का कहना है कि भारत को अगली खरीफ फसल की कटाई तक प्याज की सप्लाई में बड़ी कमी का सामना करना पड़ सकता है और यह वर्तमान मौसम स्थितियों में बदलाव के चलते बन रही है। इसके अलावा निर्यात प्रतिबंध पर लगे बैन के हटने और आगामी मार्च में प्याज खपत बढ़ने को भी वजह बताया जा रहा है। मिली जानकारी के मुताबिक इंडस्ट्री लीडर्स ने रबी की फसल में 30 फीसद की गिरावट की चेतावनी दे डाली है। केंद्र सरकार को लिखे एक पत्र में प्रमुख निर्यात निर्यातकों के एक समूह ने सरकार को निर्यात मात्रा को नियंत्रित करने के लिए उचित सिस्टम का प्लान किए बिना प्याज निर्यात की अनुमति देने के परिणामों के बारे में भी आगाह किया है। आपको बता दें कि सोमवार को सरकारी अधिकारियों से मुलाकात करने वाले निर्यातकों ने दावा किया कि कथित तौर पर तीन लाख टन प्याज के निर्यात से नासिक जिले के बाजारों में कीमतें 35 से 40 रुपए प्रति किलोग्राम और अन्य खुदरा बाजारों में 50 से 60 रुपए प्रति किलोग्राम तक बढ़ जाएंगी। निर्यातकों ने ये तक कहा है कि हमें मार्च की शुरुआत से प्याज की कीमत और मांग काफ़ी बढ़ सकती है, क्योंकि एक तरफ रमज़ान त्यौहार से मांग बढ़ेगी तो वहीं दूसरी तरफ खरीफ फसल की आवक कम हो गई है और रबी की आवक में कुछ अंतर है। इस साल महाराष्ट्र के साथ साथ मध्य प्रदेश में भी रबी की फसल काफ़ी कम है और वहीं खरीफ की फसल आखिरी चरण में है और अगले पंद्रह दिनों में आवक कम हो जाएगी। रबी की फसल मार्च के मध्य के बाद बाजारों में जाने की उम्मीद है, लेकिन पिछले वर्ष की तुलना में उपज कम होने की संभावना जताई गई है। Bureau report, market times TV.